Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं बनाने वाली हूँ matar paneer, जिसमें मैंने प्याज लहसुन किसी चीज़ का यूज नहीं किया है, क्योंकि अभी बहुत लोग नहीं खा रहे हैं प्याज लहसुन। और यहाँ पे मैंने बनाया है jeera rice. तो आप देख सकते हैं मैंने इन दोनों का कॉम्बो बनाया है। तो आज मैं इसका रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं। तो पहले हम बनाएंगे matar paneer. तो matar paneer बनाने के लिए मैंने गैस का फ्लेम ऑन कर लिया है। उस पर डालेंगे एक पैन या फिर कढ़ाई जो आपके पास है। पैन गरम हो गया है, इसमें डालेंगे हम दो चम्मच तेल। इसको गरम होने देंगे। इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा खड़ा मसाला, जिसमें है जीरा, पाँच से छः काली मिर्च, एक छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा, एक तेज़पत्ता, तीन लौंग, दो छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची। इसको हम इसमें डाल लेंगे और इसको थोड़ा सा भून लेंगे। उसके बाद मैं डाल रही हूँ टोमेटो प्यूरी। इसमें टमाटर टमाटर के साथ मैंने डाला है छोटा सा अदरक का टुकड़ा और तीन ग्रीन चिली, तीन टमाटर डाला है मैंने। इसको हम एक मिनट के लिए पका लेंगे। एक मिनट पकने के बाद मैं डाल रही हूँ मसाला। मसाला में मैंने लिया है एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर। यहाँ पे मेरा थोड़ा सा वीडियो कट हो गया है, तो प्लीज़ डोंट माइंड। स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। अब हम इन सबको एक बार मिक्स कर लेंगे। मसाला को हमें अच्छी तरीके से पकाना है जब तक इसमें से तेल आना स्टार्ट ना हो जाए। तो इसको हम अच्छी तरीके से चला लेंगे। उसके बाद मैं इसको पकाऊंगी ढक के दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम पे। तो जब तक मसाला हमारा पक रहा है तब तक हम राइस को धो लेते हैं jeera rice बनाने के लिए। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक बर्तन, जिसमें मैं डालूंगी एक कटोरी चावल। ये नॉर्मल चावल है जो हम डेली यूज़ करते हैं वही चावल है। आप चाहे तो बासमती राइस भी यूज़ कर सकते हैं। इसको हम दो से तीन बार धो लेंगे अच्छी तरीके से। यहाँ पे मैंने चावल को धो लिया है, इसको अब मैं साइड में डाल देती हूँ। दो से तीन मिनट हो गया है तो हम मसाला चेक कर लेते हैं एक बार। मसाला हमारा फ्राई हो चुका है ऑलमोस्ट, लेकिन थोड़ा सा मेरे हिसाब से ये और पकेगा, तो कोई बात नहीं, इसमें इसको मैं साथ में पकाते रहूँगी। तो इसमें मैं डालूँगी आधा कटोरी मटर। ये फ्रोज़न मटर है, अगर आपके पास नॉर्मल मटर है तो आप उसको डाल सकते हैं। और यहाँ पे मैं डालूँगी 200 ग्राम paneer, जिसको मैंने कट कर लिया है। और इन दोनों को मैंने अलग से फ्राई नहीं किया है, इसलिए मैं इसको साथ में मसाले के साथ पकाऊंगी। तो जो थोड़ा सा मसाला और पकना था वो भी फ्राई हो जाएगा और थोड़ा सा paneer और मटर भी फ्राई हो जाएंगे साथ में। तो इसको हम अच्छी तरीके से मसाले में मिक्स करेंगे।
और ये रेसिपी बनाने के लिए मैंने कुछ अलग से मसाला का यूज़ नहीं किया है, जो नॉर्मल मसाला हमारे घर में होता है वही मैंने यूज़ किया है। तो यहाँ पे हम इसको ढक के दो से तीन मिनट तक पकने देंगे। दो से तीन मिनट हो गया है तो हम पैन का ढक्कन हटा के एक बार चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं थोड़ा सा जो मसाला में कसर बाकी था वो अच्छी तरीके से भुन गया है। आप इसको थोड़ा सावधानी से चलाइए, मेरा यहाँ पे थोड़ा सा paneer टूट गया है, ताकि paneer टूटे नहीं, क्योंकि paneer हमने फ्राई नहीं किया तो paneer बहुत सॉफ्ट है। अब हम इसमें डालेंगे पानी। पानी मैंने यहाँ पे आधा ग्लास से थोड़ा ज़्यादा यूज़ किया है, क्योंकि हमें थोड़ा सा ग्रेवी चाहिए, क्योंकि हम इसको राइस के साथ सर्व करेंगे। तो यहाँ पे मैंने आधा ग्लास से थोड़ा सा ज़्यादा पानी डाल दिया है। अब हम इसमें डालेंगे हाफ स्पून garam masala पाउडर और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और हम इसे ढक के पकाएंगे पाँच से छः मिनट तक लो मीडियम फ्लेम पे। तो मैं इसको ढक दूंगी और क्योंकि हमें राइस भी बनाना तो इसको मैं दूसरे गैस पे शिफ्ट करूंगी। तो यहाँ पे मैंने सब्जी को शिफ्ट कर दिया है दूसरे गैस पे। एक कुकर लेंगे राइस बनाने के लिए, कुकर को हम गर्म होने देंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच घी। घी मैंने ये घर में बनाया है। घी में घी घर में बनाना बहुत आसान है। अगर आप चाहें तो हम आ, मैंने एक वीडियो डाला है, वहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। तो घी गर्म हो गया है, इसमें हम डालेंगे एक चम्मच जीरा, एक तेज़पत्ता और तीन हरी मिर्च, जिसको मैंने बीचों बीच कट कर दिया है। इसको हम थोड़ा सा भून लेंगे जब तक कि जीरा चटक ना जाए थोड़ा अच्छी तरीके से, ब्राउन कलर आ जाएगा। इसको मैंने मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे राइस, जो मैंने धो के रखा हुआ था वो राइस मैं इसमें डाल दूंगी। राइस डालने के बाद हम इसको एक बार चला देंगे और राइस को भी हम 10-15 सेकंड के लिए इसमें भूनेंगे। राइस को हमें ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, नहीं तो वो कुकर में चिपकने लगता है। तो ये जो कटोरी लिया है मैंने, मैंने इसी कटोरी से एक कटोरी चावल लिया था, तो इससे मैं दो कटोरी इसमें पानी डालूंगी। तो जितना आप चावल डालेंगे उसका आपको दुगना पानी डालना है, उससे आपका चावल गीला नहीं होगा। तो यहाँ पे मैंने दो कटोरी पानी नाप के रख लिया था, इसको मैं इसमें डाल दूँगी और इसको इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे हम। अगर आपको नमक नहीं चाहिए तो आप अवॉइड भी कर सकते हैं। अब हम इसको चला लेंगे और आप देख सकते हैं कुकर के साइड में चावल चिपक गया है, तो उसको भी आप ये कलछी के हाथ से इसको पानी में डाल सकते हैं ताकि साइड में वो चावल चिपका ना रह जाए।
तो यहाँ पे मैंने मिक्स कर दिया है इसको अच्छी तरीके से। अब हम इसमें कुकर का ढक्कन लगा के इसको दो सीटी लगाना है। दो सीटी से ज़्यादा आप मत लगाइएगा, नहीं तो चावल गीला हो जाता है। और पानी कम ज़्यादा मत डालिएगा, आप जितना चावल डाल रहे हैं उसका दुगना डालिए, उससे चावल परफेक्ट बनता है। यहाँ पे दो सीटी हो गया और यहाँ पे हम सब्ज़ी चेक कर लेते हैं। सब्ज़ी आप देख सकते हैं, हाँ, सब्ज़ी हमारा रेडी हो गया है और जितना ग्रेवी है उतना हमें चाहिए, क्योंकि हम इसको राइस के साथ सर्व करेंगे तो थोड़ा सा ग्रेवी तो हमें चाहिए। तो मेरे पास धनिया पत्ता नहीं है, अगर आपके पास धनिया पत्ता है तो आप इसमें डाल सकते हैं। और मैं इसको ढक के साइड रख देती हूँ। अब हम चावल को चेक करेंगे तो कुकर का भी सीटी निकल गया है। आप देख सकते हैं चावल बन के हमारा रेडी है। एक बार मैं आपको चला के दिखाती हूँ। चावल एकदम परफेक्ट बना है। ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा तो बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। तो jeera rice भी हमारा रेडी हो गया है। तो मैंने यहाँ पे सर्व कर लिया है राइस और matar paneer के साथ। तो आप लोग एंजॉय कीजिए। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है please like, subscribe and share. Thank you.